सो हे गाइस, तुम आ गए हो एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे जिसके बाद तुम्हें दर दर के ठोकरे खाने की ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि अपन सीखने वाले हैं stockmarket. भैया stockmarket तो यूट्यूब आप कोई सी भी वीडियो से सीख लोगे, लेकिन जो कंटेंट, जो एक्यूरेसी, जो रिस्क मैनेजमेंट एंड जो स्टफ होता है ना, जो तुम्हें कोई भी और यूट्यूबर या कोई इन्फ्लुएंसर नहीं सिखाएगा, वो तुम्हें इस पेज पे मिलने वाला है। भाई गारंटी देता हूँ, अपने एक पूरी सीरीज़ है, अब ये एक मंथ करने वाला हूँ। ये एक मंथ तुमने stockexploder को दे दिए, सब फ्री है भाई, कोई पैसा नहीं मांग रहा हूँ, तो बस तुम्हारा कल्याण होने वाला है। इसके बाद ना तुम्हें कोई एक करोड़ के कोर्स की ज़रूरत पड़ेगी, ना तुम्हें मंथली किसी की प्रीमियम मेंबरशिप लेनी पड़ेगी। अच्छा भैया इस लेवल पे, हाँ भाई बस अपना साथ बनाए रखो, अपन बस अब आग लगाने वाले हैं। उसी के साथ पहले स्टार्ट करते हैं कि भैया है क्या, करने कैसे वाले हैं। सबसे पहले अगर तुम्हें stockmarket सीखना है तो तुम्हें मेरा सपोर्ट करना पड़ेगा। कैसे करें भैया? लाइक करके, कमेंट करके, शेयर करके। चलो अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर तुम एकदम ही नए हो, तुम्हें कुछ भी नहीं पता stockmarket का एस, तो ये समझो भाई ये कोई कुबेर का खजाना नहीं है। इंसान आता है, क्या सोचता है, आजू बाजू से देखता है, यूट्यूब पे रील्स, यूट्यूब पे शॉर्ट्स देख लेता है, इंस्टा पे रील्स देखता है, भैया दस लाख का प्रॉफिट एक दिन में, भैया यही कमाना है मेरे को। भैया उसने तो लास्ट मंथ पीएनएल डाला था, एक करोड़ कमाया भैया उसने। भाई ये सबसे मोह माया से दूर हो जाओ, ऐसे स्टार्टिंग नहीं होती है, ये बस तुम्हें दिखाया गया है ताकि उनके कोर्स चल पाए, ठीक है, ये सब नहीं होता है भैया। फिर कैसे होता है, क्या सच्चाई है? तो ब्रो अपन stockmarket तो बाद में सीखेंगे, पहले stockmarket की सच्चाई सीखते हैं, ठीक है। stockmarket की सच्चाई, यहाँ पे तुम्हें क्या एक्सपेक्ट करना है, एक मंथ में दो से तीन परसेंट रिटर्न। भैया इतना कम है भाई, जब इसको बारह मंथ से कंपाउंड करोगे ना, बारह इंटू टू करोगे, मैं तो तीन भी नहीं कर रहा हूँ, तो एक साल का हो रहा है तुम्हारा चौबीस परसेंट। कितना? ट्वेंटी फोर परसेंट, एंड इससे भी ज़्यादा कंपाउंडिंग अगर जिसको अच्छे से आती है, इतना रिटर्न बहुत होता है। तुमने इसमें क्या हरा दिया, पूरा इन्फ्लेशन हरा दिया, देश की महंगाई जो हो रही है, ठीक है, इन्फ्लेशन वगैरह, इसको तुमने बीट कर दिया। निफ्टी पता है कितना देता है एक मंथ में? ऑलमोस्ट जो निफ्टी तुम इसमें आगे पढ़ोगे मेरे साथ, वो तुम्हें एक साल में stockmarket देता है ऑलमोस्ट बारह से चौदह परसेंट, समझे, बारह से चौदह परसेंट। एंड तुम्हारा देख रहे हो रिटर्न डबल भाई, लिटरली डबल। इस लेवल पे तुम्हें लेके चले आऊंगा। चलो भाई स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या क्या एक्सपेक्टेशंस तुम्हें रखनी है, बेसिक तो सब कुछ हो गया, मैं धीरे धीरे करके सब बता दूंगा। अपन को मेन सीखना है पैसा कैसे कमाना है। भैया वो फलाना चीज़ तो ये सिखा रहा था, अपन ये सीख रहे हैं, नहीं, अपन सीख रहे हैं सिर्फ पैसा कमाना, अपन को और कुछ मतलब नहीं है। सबसे पहले तुम सबसे अपने पॉइंट नंबर वन क्या था, तुम क्या एक्सपेक्ट करोगे, दो से तीन परसेंट रिटर्न, ठीक है, सिर्फ दो से तीन परसेंट रिटर्न, that's it. ये तुम्हारा पहला पॉइंट है। भैया नहीं वो तो हम एक महीने में चालीस परसेंट भी दिख रहा है, बीस परसेंट भी दिख रहा है, सब भूल जाओ, बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं दो से तीन परसेंट, यही पॉसिबल है, यही चलते आ रहा है इतिहास से।
दूसरा क्या करें भैया, एक दो साल में तुम लखपति एंड करोड़पति नहीं बनने वाले हो, ठीक है भैया। stockmarket कर रहे हैं, लखपति बनना है मेरे को एक दो साल में, भाई इट्स नॉट पॉसिबल, ठीक है। अपन रियलिटी में जीना चाह रहे हैं, रियलिटी में सीखना चाह रहे हैं। तीसरे नंबर, वो जो तुम्हारे फैमिली मेंबर्स या आजू बाजू के लोग इसको सट्टा बोलते हैं ना, गैम्बलिंग। गैम्बलिंग उन लोगों के लिए है जो विदाउट रिस्क मैनेजमेंट करते हैं ये काम। तीसरा पॉइंट है ये भैया गैम्बलिंग। भाई ये गैम्बलिंग तब है तुम्हें बिना कोई रिस्क मैनेजमेंट के लगे हो, तुम बस सी पी कर रहे हो, हर कुछ कर रहे हो, हर कोई से स्टॉक, पेनी स्टॉक जो होते हैं ना, जो चिंदी भाव पे होते हैं, है ना, दस रुपए का या फिर पॉइंट पच्चीस रुपए का, इतने रुपए रुपए के स्टॉक होते हैं, उस पर जब तुम इन्वेस्ट करोगे तो वो पेनी, ये गैम्बलिंग में आ जाएगा। वो तुम ये जो एफ एन ओ ट्रेडिंग करोगे शुरू में बिना सीखे, तुम इंट्राडे करोगे, ये सब नाम है, अपन फ्यूचर में ये सब सीखने वाले हैं एकदम डिटेल लेवल में। ये सब क्या है भैया, ये सब सब अभी मोह माया है, ठीक है। तो भैया अपन कहाँ से स्टार्ट करेंगे, अपनी भाई बुनियाद स्टार्ट होगी स्विंग ट्रेडिंग से। ये बेस्ट होती है क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोग होंगे वर्किंग प्रोफेशनल, है ना, आप लोग जॉब करते होंगे एंड बहुत सारी एक्स वाई जेड स्टफ होता है कि भैया हम टाइम नहीं दे पाते, स्कूल रहता है मेरा, भैया मैं तो टेंथ क्लास में हूँ, या भैया मैं तो पायलट हूँ, भैया तो सैटरडे ही संडे दे पाता हूँ। ब्रो तुम सब लोगों के लिए बेस्ट है स्विंग ट्रेडिंग। अपन यहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं, सीखेंगे सब, लेकिन अपना फोकस पैसे कमाने का इसमें रहेगा, ठीक है। ऐसा होना आना चाहिए सब, लेकिन भाई एक चीज़ में अपन मास्टर हैं। उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, ऐसे ग्रो करोगे तुम stockmarket में। लोग क्या सोचते हैं भाई कि मैं तो बस ऐसे ग्रो करने वाला हूँ, ये है गलत अप्रोच है stockmarket को लेके। तुम कैसे ग्रो करोगे, ऐसे ग्रो करोगे, ये चीज़ समझ रहे हो। एंड तुम बिलीव नहीं करोगे stockmarket भी ऐसे ही चलता है, कभी उठता है कभी गिरता है, फिर कभी गिर जाता है कभी उठ जाता है, मतलब इस वे में ऐसा कर्व बन जाएगा। मतलब तुम ऐसे लाइफ में ग्रो करोगे, ऐसे नहीं करोगे, ये गलत अप्रोच है। ये लोग बाग अप्रोच रखते हैं इंट्राडे वाले, एफ एन ओ वाले, एंड जो तुम रील्स देखते हो ना, ये उनकी ये अप्रोच है, बस वो खुद का पेट भर रहे हैं, ये हटा दो। तुम्हें कहाँ ध्यान देना है, इस पर। ऐसे ग्रो किया जाता है धीरे धीरे, slow and steady wins the race, ये सीन होता है। हाँ भैया थोड़ा थोड़ा तो समझ आ रहा है, लेकिन फिर भी अपन ये stockmarket के बारे में तो बात करी ही नहीं भाई। पहले अपने फंडे क्लियर कर लें कि अपन stockmarket में क्या सोच के उतर रहे हैं, फिर तो भाई तुम भाई आसमान है भाई stockmarket, इतना पैसा कमा लोगे दुनिया में कहीं नहीं कमा पाओगे, and I mean it literally, कहीं और नहीं कमा पाओगे, ठीक है। इसके हिसाब से अपन को क्या करना है, अब अपन को करना है स्क्रैच से स्टार्ट। मैंने तुम्हारे सारे फंडा क्लियर कर दिए हैं। सबसे पहला फंडा क्या था, दो से तीन परसेंट एक्सपेक्ट करना है, है ना। सबसे पहला क्या था, दो से तीन परसेंट एक्सपेक्ट, है ना, पर मंथ बोल रहा हूँ, एक्सपेक्ट पर मंथ, ठीक है। ये अपना रूल नंबर वन था। दूसरा अपना क्या था, एक से दो साल में अपन लखपति करोड़पति नहीं बनने वाले हैं, है ना, एक से दो साल में करोड़पति नहीं बनने वाले हैं भैया। तीसरा पॉइंट क्या था भाई, अपना तीसरा पॉइंट ये था कि इसको हर इंसान गैम्बलिंग बोलेगा जब तक अच्छे से नहीं करने वाले हो। अच्छे से कैसे करेंगे अपन अपने आने वाले सीरीज में आके सीखेंगे। गैम्बलिंग नहीं करनी है अपन को, अपन को क्या धीरे धीरे अपना पोर्टफोलियो ग्रो करना है, पैसा बढ़ाना है, ठीक है।
चौथा पॉइंट है अपना थोड़ा सा ऐसा है कि मतलब क्या ही बोलो, वो ऐसा है कि सिर्फ ब्रेन पावर लगनी है यहाँ पे, ठीक है, ब्रेन पावर, ठीक है, दिमाग जिसका ज़्यादा चलेगा, जो जितना एकदम शांत होगा, पेशेंट कहते हैं ना, पेशेंस है हम पे भाई, एकदम शांत शांत स्वभाव का भाई, वो यहाँ पे जीत जाएगा, उस पर एक एज है आगे लाइफ में। उसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट और आखिरी चीज़ है, अपन यहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं स्क्रैच से, मतलब कुछ भी नहीं आता ना, बस उस लेवल से कि भाई तुम दसवीं क्लास के बच्चे हो जिसने stockmarket आज पहली बार सुना था, बस इसके लिए भाई बस मुझे तुम्हारा सपोर्ट चाहिए। ये पहली वीडियो थी, इसमें मैंने तुम्हारे एक्सपेक्टेशंस दूर कर दिए, ताकि तुम भाई बस ये ना सोचो कि बस stockmarket में आ रहा है तो लखपति करोड़पति बनने वाले हैं। उसके लिए क्या, welcome to stockexploder family, and video को लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट करके अपना सपोर्ट दिखा दो, क्योंकि अब अपन धूम मचाने वाले हैं आगे लाइफ में। चलो मैं जा रहा हूँ, अब आते हैं अपन एक प्यारी सी नई वीडियो में। एंड भाई ये कंटेंट थोड़ा ऐसे ही रफ सा है तो इसको इग्नोर करो एंड बस क्वालिटी पे ध्यान दो कि क्या इंसान क्वालिटी दे रहा है। चलो बाय बाय, thank you, है ना, लाइक कमेंट शेयर कर देना नीचे फटाफट फटाफट।